और 3D के अंदर हम लोग पढ़ लिए थे direction cosine, direction ratio.
Direction ratio,
अब हम लोगों को क्या पढ़ना है, Straight line के बारे में पढ़ते हैं। बाकी जो प्रॉब्लम्स है आप पूछ सकते हैं, समझ पा रहे हो भाई? तो देखो 3D Geometry के अंदर आज जो हम लोग स्टार्ट करेंगे वो क्या है भाई?
straight line.
हाँ, Straight line करेंगे, Straight line. और देखो Straight line आप पढ़ा करते थे 2D Geometry में भी, पर वहाँ का ज्योमेट्री थोड़ा सा इससे अलग था, लेकिन बेस वही रहेगा। और ये अपने आप में एक बड़ा टॉपिक है, और प्लेन इसके बाद इससे भी बड़ा टॉपिक है, क्योंकि प्लेन में क्या होता है ना, मिसलेनियस चीज़ें होती है, मिक्स होता है चीज़ें। क्या वहाँ पे भी डायरेक्शन कोसाइन रेशियो का भी काम है, Straight line का भी काम है, सारे का काम है, समझ पा रहे हैं ना? तो सबसे पहले आज चलिए Straight line क्या है आप सभी को पता है, परिभाषा जानने का कोई जरूरत है नहीं। काम पे आते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे कि इक्वेशन ऑफ Straight line किस फॉर्म का होता है जब हम पढ़ रहे होते हैं कौन ज्योमेट्री, 3D Geometry. ऐसे आप बचपन से पढ़ते आए हैं कि 2x + 3y = 7, ये दो वेरिएबल्स का एक इक्वेशन है, दो चर वाला एक रैखिक समीकरण है, और ये हमेशा एक Straight line को व्यक्त करता है। पर ये Straight line को व्यक्त कहाँ करता है? टू डायमेंशनल Geometry में। क्या ये थ्री डायमेंशनल Geometry में ऐसा व्यक्त करता है? अरे बोलो यार, नहीं करता है। तो आपको 2D यहाँ नहीं पढ़ाया जाए, यहाँ पे x भी होंगे वेरिएबल्स, y भी होंगे और z भी होंगे, पर इसको लिखने का ढंग अलग होगा, बात को समझिएगा। और ये Straight line एक ऐसा Straight line है जैसे थ्री वेरिएबल का एक हम इक्वेशन बोलते हैं x + 3y - 4z = 0, ये भी एक लाइन को रिप्रेजेंट कर सकता है, हालांकि ये प्लेन को रिप्रेजेंट करता है, ये लाइन को 100% रिप्रेजेंट नहीं करता। कुछ लोगों को बता दिया जाता है कि जिस इक्वेशंस में वेरिएबल के पावर 1 होते हैं वे हमेशा Straight line को व्यक्त करते हैं, पर वो Straight line को तब तक व्यक्त करेंगे, रिप्रेजेंट्स करेंगे, जब तक कि उसमें केवल दो वेरिएबल्स होंगे। कितने? और तीन वेरिएबल्स का अगर कोई इक्वेशन बोलते हो सीधा सीधा जिस फॉर्म में होता था, जैसे x + by + cz = d या x + by + cz = 0, तो ये हमारे 3D chapter में Straight line को व्यक्त नहीं करता दोस्त, ये एक प्लेन को व्यक्त करता है, भले ही linear equation in three variables ये है।
अब आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा कि सर तो लाइन को कैसे हम व्यक्त कराएंगे, ठीक है। तो थ्री डायमेंशनल में थ्री वेरिएबल्स को रखते हुए लाइन का इक्वेशन तभी बन पाएगा जब वहां पे हम डायरेक्शन कोसाइन का यूज करेंगे और डायरेक्शन रेशियो का यूज करेंगे। समझ आया बात? यानी थ्री वेरिएबल्स के साथ हमारे डायरेक्शन रेशियो का होना जरूरी है, it may be direction cosine का होना जरूरी है। बात मन में बैठाइएगा, उसमें भी तीन वेरिएबल होंगे लेकिन आपस में इक्वल साइन के साथ एक रिलेशन बनता है जिसमें डायरेक्शन कोसाइन भी होते हैं, वेरिएबल्स भी होते हैं और वे सभी पॉइंट्स होते हैं जहां से लाइन गुजर रहा हो। अब कहिएगा कि सर इतना लेक्चर तो आप दे लिए, थोड़ा सा आप इसको हमें समझाइए किस फॉर्म में ये होता है Straight line का इक्वेशन। जब कभी भी हम 3D में लिख रहे होते हैं इक्वेशंस को और उस इक्वेशन में क्या क्या अवेलेबल होता है, मैंने कहा कि जिस पॉइंट से वो लाइन गुजर रहा होता है, मान लीजिए x1, y1, z1 से कोई लाइन गुजर रहा है, राइट, थ्री वेरिएबल है, और साथ ही साथ उसका डायरेक्शन रेशियो दिया हुआ है। मान लेते हैं कि उसका डायरेक्शन रेशियो है small a comma small b comma small c। तब कहते हैं कि इस इक्वेशन को हम कैसे लिखते हैं। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे कि Straight line किसी बिंदु से गुजर रहा है, उसका डायरेक्शन रेशियो मालूम है, तो Straight line का इक्वेशन क्या होगा। और दूसरा ये भी बात करेंगे कि उस Straight line का Parametric equation क्या होगा। एक Parametric equation लिखते हैं आर के फॉर्म में, जैसा कि आप टू डायमेंशनल में थीटा के फॉर्म में अगर आप 2D पढ़े होंगे मन से तो आपको पता होगा। क्लियर, सिंपल सा बात है। तो यहाँ पे पैरामीटर are लिया जाता है या लैम्डा लिया जाता है या के लिया जाता है, और वहां पे हम पैरामीटर थीटा लेते थे, ठीक है। तो पैरामीटर का हिंदी क्या होता है? प्रचाल, है ना, इसलिए इसको बोलते हैं किसी भी लाइन का प्राचालिक समीकरण अर्थात Parametric equation. इन दोनों को हम लोग गहराई से समझते हैं और फिर चीजों को आगे बढ़ाएंगे। आशा रखते हैं जो हम बोल रहे हैं उसे लिखेंगे तो आप स्पष्ट रूप से समझ जाएंगे। तो आइए समझते हैं कि इसका फॉर्म क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं इक्वेशन ऑफ फॉर्म में लिखते हैं, क्या फॉर्म है इसका, जैसे लिखते हैं कि ये जो है x minus x1 बटा a equal to y minus y1 बटा b divided by b और z minus z1 upon c। कभी भी ऐसा इक्वेशन लिखा हो तो हमें समझना चाहिए कि ये जो इक्वेशंस है ये Straight line का इक्वेशन है, एक लाइन का इक्वेशन है, एक सरल रेखा का समीकरण है। ये सरल रेखा का क्या है सर, बोलो यार, इसका फॉर्म रटो, पहले फॉर्म रटो, मैं बताता हूं कि इसके बाद क्या होने वाला है। वैसे लाइन का इक्वेशन जो गुजर रही है पॉइंट x1, y1 and z1 से, और जिनका डायरेक्शन रेशियो है a, b, हमने कहा कि डायरेक्शन कोसाइन डायरेक्शन रेशियो हो सकता है, पर डायरेक्शन रेशियो डायरेक्शन कोसाइन तभी होगा जब a square plus b square plus c square equal to 1। यानी आप याद रखें कि यहाँ हमेशा डायरेक्शन रेशियो ज़्यादातर स्थिति में यूज होता है, और अगर यहाँ पे कोसाइन भी यूज हो जाए तो वो भी Straight line का इक्वेशन है। ठीक है, आप थोड़ा नींद को तोड़ के रखिए, क्या पढ़ाई को सीरियस लीजिए भैया, सोने मत आइए, सो के आइए। देखिए इधर समझिएगा, छोड़िए बातों को, देखिए गौर से यहाँ समझिएगा। तो क्या बोले इसके बारे में, क्या बोलोगे इसके बारे में, लैंग्वेज में क्या बोलेंगे, क्या बोलोगे भाई? तो लिखते हैं this is the, लिखते हैं इसके बारे में, this is the equation of a straight line, of a straight line which passing through the point, which passing through the point, किससे गुजर रहा हो, P point का नाम दे देते हैं x1, y1, z1 and having, और इसके पास है क्या sir, DRS A, B, और DRS को हमने अच्छे से बताया है कि इसको लिखने का एक स्पेशल ढंग है, इस तरह से आप लिखेंगे तो एक पढ़ा लिखा आदमी आपको अच्छा ही कहेगा, खराब तो नहीं कहेगा। यानी कहने का मतलब कि वह दो बातें याद रखनी है कि ये जो Straight line है वो कहाँ से गुजर रही है, तो P x1, y1, z1, और ये इसका जो DRS है वो क्या है, A, B, C, right. इसका मतलब हुआ ये कि मान लो कि यहाँ पे कोई पॉइंट है P और इसका कोऑर्डिनेट है x1, y1, z1, और ये गुजर कहाँ से रही है दोस्त, ये गुजर रही है x1 y1 z1 से, और साथ ही साथ इसका जो डायरेक्शन रेशियो है DRS है वो है A, B, C। बात समझ आई? तो आप प्लीज इसको नोट कर लें, इसके बाद हम इस पे एग्जाम्पल कराते हैं। लिख लिया भाई, नोट हो गया। देखो इसके बाद जरा समझना और अच्छे से, इसके बारे में थोड़ा और विस्तार से समझाते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक और बात होता है कि जैसे Straight line के इक्वेशन के दो फॉर्म हर जगह मिलेंगे और ज़्यादातर जो सवाल मिलते हैं वे कार्टेशियन फॉर्म पे मिलते हैं। कार्टेशियन फॉर्म वे होते हैं जिसमें x y z available होता है, और दूसरा आपको ऑलरेडी पता है वेक्टर फॉर्म। दूसरा कौन सा फॉर्म होगा? Vector form. और वेक्टर फॉर्म समझते हैं भाई आप, जिसमें वेक्टर्स होगा, सिंपल सा बात है। तो देखो अभी थोड़े ही देर में तो ये जिसमें x y z हो, इस इक्वेशन को आप लिख सकते हैं, यहाँ पे नोट में लिख दो कि above equation is in Cartesian form. इसको कौन सा फॉर्म बोलेंगे? कार्तीय रूप बोलते हैं हिंदी में, कार्तीय रूप। तो above equation is in लिख दो, एक ही इक्वेशन है, Cartesian form, Cartesian form, right. तो इसको हम लोग बोलते हैं Cartesian फॉर्म, Cartesian फॉर्म। समझ में आई बात क्या बोल रहा हूं मैं? क्लियर? अब एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं ताकि आपका कंसेप्ट और क्लियर हो जाए, एकदम छोटा सा, ज्यादा लंबा चौड़ा एग्जाम्पल्स नहीं, ध्यान से समझेंगे दोस्त। देखो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं कि जैसे यहाँ समझिएगा, एक लाइन है जो गुजर रही है 1, 3, 5 से, या -1 लगा देते हैं, -1, 3, 5 से ये पास कर रही है, और ये लाइन को ऐसे भी हो सकता है, राइट। और इसका जो डायरेक्शन रेशियो है ना वो दे रखा है 3, 2, 7, राइट। तो इसका इक्वेशन लिखें, सिंपल सा क्वेश्चन रहेगा ऑब्जेक्टिव में अगर रहे तो, यानी वैसे लाइन का इक्वेशन जो गुजर रही है -1, 3, 5 से, और उसके जो डायरेक्शन रेशियो है वह है 2, 3, 7, 2, 3, 7, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा तुम्हारा x minus, अभी पढ़ाया मैंने x1, x1 कौन है दोस्त? ये रहा x1 y1 z1, तो x minus x1, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ माइनस है लगा हुआ, तो यानी x minus x1 बटा a के जगह कौन है 3, equal to y minus y1, y1 कौन है भाई? 3 है, सॉरी यहाँ पे देखो y1 और ये z1, और बटा में b, बटा में b, तो a ये रहा है, डायरेक्शन रेशियो b हो गया 2, और z minus z1, z1 कौन है 5 है यहाँ, सॉरी, और यहाँ पे डिवाइड बाई c कितना है 7। इतना सरल सा इक्वेशंस होता है। अब आप एक चीज ऑब्जर्व करना सीखो, दिमाग में फिट बैठा लो कि जो कुछ भी यहाँ होता है ऊपर में उससे वो गुजरता है, और जो कुछ भी नीचे होता है वो उसका डायरेक्शन रेशियो होता है। दिमाग में फिट बैठा लो। तो कोई अगर इक्वेशन, लाइन ऑफ इक्वेशन दे दे, मान लो उल्टा पूछ ले आपसे, एक Straight line का इक्वेशन दे दे, ये वाला आपको दे दिया जाए, और आपसे एग्जामिनर पूछ ले कि इसका डायरेक्शन रेशियो बता दो, तो आप कहिएगा सर बड़ा सिंपल है, 3, 2, 7। आप पूछ ले कि डायरेक्शन कोसाइन बता दो, कौन नहीं जानता है। अच्छा अच्छा अच्छा, एक बात बताओ, क्या ये डायरेक्शन कोसाइन है? कहोगे जी नहीं सर, चूंकि इनके स्क्वायर का सम 1 आने वाला, इसका मतलब डायरेक्शन रेशियो है। समझ रहे हो बात को? यानी ज्यादातर अवस्था में मैंने कहा, ज्यादातर कंडीशंस में आपको क्या मिलेंगे, डायरेक्शन, और जब कुछ नहीं कहे तो आपको मान के चलना है कि वो डायरेक्शन रेशियो है। क्लियर? तो आप ये एग्जाम्पल भी नोट कर सकते हैं जल्दी से। देखिए इसके बाद जो हम लोग करेंगे वो करेंगे वेक्टर फॉर्म में किसी लाइन का इक्वेशन। वेक्टर फॉर्म में, सुन रहे हो ना, वेक्टर फॉर्म में किसी लाइन का इक्वेशन हम कैसे लिखेंगे इसको थोड़ा समझने का जरूरत है, राइट। देखो वेक्टर फॉर्म क्या है, ऐसे ही नहीं है कि उठ के कोई भी वेक्टर फॉर्म किसी भी कंडीशन में लगा दिए, उसका एक स्पेशल फॉर्म है जो ध्यान में रखना है कि किस कंडीशंस में ये वाला फॉर्म लगेगा। और वो कंडीशन को ध्यान से सुनो, कान को खोल के रखो, राइट। कहते हैं ध्यान से सुनना, इक्वेशन ऑफ एनी लाइन, हम लैंग्वेज पहले लिखते हैं, उस बार लैंग्वेज पर बाद में लिख दिए थे, इस बार पहले लिखते हैं। इक्वेशन ऑफ एनी लाइन, किसी भी लाइन का equation passing through the point, देखिएगा पासिंग थ्रू the point, उस पॉइंट से गुजर रहा है, whose position vector is a vector and which is and parallel to, simple समझ जाइएगा कि और वो पैरेलल किसके है, parallel to b vector, right। मतलब हुआ कि एक ऐसे लाइन का इक्वेशन हम लिखने जा रहे हैं, ये लाइन का इक्वेशन लिखने जा रहे हैं, क्लियर। ये गुजर कहां से रही है, तो पॉइंट P से, P कुछ होगा कोऑर्डिनेट्स उसका, मान लो 2 3 4, तो क्या इसका position vector 2i plus 3j plus 4k लिखते थे कि नहीं? और इसमें क्या करते हैं ना दोस्त, इसको हम मान लेते हैं कि ये कितना है, ए वेक्टर। तो मानने के लिए तो कुछ भी माना जा सकता है। उसी तरह से जिस पॉइंट से गुजर रहा है, बात को समझिएगा, बहुत सारे लोगों को समझ ही नहीं आता कि पॉइंट में वेक्टर कैसे घुस गया। अरे यार उसका वो पोजीशन वेक्टर है, और वेक्टर तो दिखाने आपको आता है, तो जिसका पोजीशन वेक्टर जिस पॉइंट से गुजर रही है उसका पोजीशन वेक्टर क्या है, ए वेक्टर, राइट। यानी ये लाइन वहां से गुजर रही है, उस पॉइंट से गुजर रही है जिसका पोजीशन वेक्टर ए वेक्टर है, और जो पैरेलल है, ये लाइन पैरेलल है किसके, B vector के। क्लियर? इसलिए तो ये कहते हैं, समझ गए बात को, यानी इसका हमें इक्वेशन लिखना है, इसका हमें इक्वेशन लिखना है, और ये पैरेलल है इस वेक्टर के, क्या है सर? पैरेलल है, राइट। तो अब मैं लिख दे रहा हूं कि equation of any lines passing through the point whose position vector is a vector and parallel to b vector, clear, is given by, इसको दिया जाता है, कैसे दिया जाता है, तो इसका फॉर्म होता है sir r vector equal to a vector plus lambda b vector. रट्टा मार लो, एकदम फॉर्म को रट के रखना है, a vector plus lambda b vector. दिमाग में बैठा बात? और बोलो यार, राइट, बोलोगे कि नहीं बोलोगे आज? बोल दो आज भर, ठीक है। तो आपको सवाल ऐसे मिलेगा जैसे क्वेश्चन लेते हैं, आप बात कम बनाइए, क्वेश्चंस पे ज्यादा ध्यान दीजिए, नहीं तो पाप लिखेगा आपको। देखिए इधर, फाइंड the, आपको कुछ बुझाता उझाता नहीं, खाली ऐसे ही आगे आके सुधर जाइए भैया। Find the equation of the straight line, equation of the straight line passing through the point, passing through the point, मान लेते हैं वो पॉइंट है 3, 2, -1 and parallel to the vector, या लाइन भी बोल सकते हैं, पैरेलल टू the line लिखो चूंकि है ना, parallel to the line whose vector equation, vector form is, whose equation is लिखो ना, समझ ही जाओगे। Parallel to the line whose equation, whose vector form is लिख दो। लाइन का वेक्टर फॉर्म भी हो सकता है, वेक्टर फॉर्म में लाइन का इक्वेशन लिखा जा सकता है, यानी पैरेलल टू the line, इतना लिखने की जरूरत नहीं, पैरेलल टू the line ही लिखो, काम समझ जाएगा समझदार आदमी। And parallel to the line 2i plus 4j minus 8k, या मान लो 81k, कुछ भी लिख दिया मैंने 81k, समझ रहे हो। मतलब कह रहा है कि एक ऐसे इन वेक्टर फॉर्म लैंग्वेज में रहेगा, शुरू में ही लिखेगा कि find the vector equation of the straight line, या वेक्टर फॉर्म में लिखे, in vector form, right. Language को समझो, आपसे Cartesian फॉर्म में इक्वेशन नहीं पूछा, आपसे इक्वेशन का Straight line पूछा जो गुजर रही है 3, 2, -1 से, किस फॉर्म में पूछ रहा है? वेक्टर फॉर्म में पूछ रहा है, राइट, वेक्टर फॉर्म में पूछ रहा है। समझ गए बात को? तो अब जरा बताओ दोस्त, ऑल्सो यहां पे लिखते हैं, also write the equation of line in Cartesian form. इसको किस फॉर्म में बाद में लिख दीजिए, Cartesian फॉर्म में। बात को पकड़ के रखिएगा, थोड़ी ही देर में हम अभी आएंगे Cartesian फॉर्म को समझने के लिए। वेक्टर से Cartesian जाना भी अपने आप में एक अच्छा चैलेंज है, उसको भी समझना चाहिए हमें। देखो अब क्या समझाना चाह रहे हैं, तो देखो यहाँ पे समझना ध्यान से समझिएगा। कहता है कि equation of a straight line लिखिए जो कहां से गुजर रही है,
3 2 1
ठीक है। तो हम यहां लिखेंगे कि P से गुजर रही है, इसका कोऑर्डिनेट्स है 3 2 -1। तो मैं कहूं कि इसका position vector of point P क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि sir 3i cap plus 2j cap minus k cap, right.
3 I
और ये किसके पैरेलल है? ये पैरेलल है एक और वेक्टर के जिसका इक्वेशन दे रखा है 2i, vector form में ये लिखा हुआ है -81k, right. तो अभी हमने पढ़ाया कि इसका इक्वेशन होता है r vector equal to a vector plus lambda b vector, और इसी को आप कहते थे ए वेक्टर, हाँ या ना, और इसको आप कहते थे, बोलो ना, बी वेक्टर। सेम चीज है कि नहीं है? तो रिक्वायर्ड इक्वेशन क्या हो जाएगा? Required equation is r vector equal to a vector, a vector बोले तो 3i plus 2j minus k और plus lambda times b vector, b vector is what, 2i plus 4j और माइनस 81k। और एक बात तय है, इस बात को रट लीजिएगा, बाय the way कभी भी अगर ये लिख दिया जाए ये वेक्टर इक्वेशन यही हुआ, हमारा आंसर हो चुका है। धीरे धीरे समझाएंगे चीज़ों को, एक चीज़ आप इसको नोट करिएगा, लेकिन इसको थोड़ा और समझिए कि जो ये पार्ट होता है, कल को अगर वेक्टर फॉर्म ये आंसर हो चुका, Cartesian के लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। अब थोड़ा इसको समझिए, कल को अगर इस इक्वेशन वेक्टर फॉर्म में ये इक्वेशन दे दे और आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए कि इसका डायरेक्शन रेशियो क्या है, डायरेक्शन रेशियो क्या है, तो याद रखिएगा कि direction ratio of the given line is nothing but the direction ratio of the line parallel to the given line.
यानी कहने का मतलब कि किसी भी लाइन का डायरेक्शन रेशियो वही होता है जो उसके Parallel line का डायरेक्शन रेशियो होता है। और पैरेलल लाइंस को वेक्टर के फॉर्म में लिख सकते हैं। और याद करिए, और आपको याद करना ही पड़ेगा, हम बता चुके हैं कि किसी भी वेक्टर में अगर कोई वेक्टर लिखा रहता है, मान लो xi plus yj plus z के फॉर्म में, तो जो i j k का कोएफिशिएंट्स होता है, अर्थात x और y और z, चूंकि xi i का कोएफिशिएंट x, yj में j का कोएफिशिएंट y और zk में k का कोएफिशिएंट z, तो यही इसका होता था DRS, direction ratio. और हमने एक बात और क्या कहा कि उस लाइन का डायरेक्शन रेशियो और उसके समानांतर पैरेलल लाइंस का डायरेक्शन रेशियो दोनों आपस में क्या होते हैं दोस्त, इक्वल होते हैं। तो मुझे बता दो इस लाइन का डायरेक्शन रेशियो क्या है, तो आप कहिएगा कि सर पैरेलल लाइंस तो ये दोनों हैं, तो इसका डायरेक्शन रेशियो ये वेक्टर फॉर्म है, और वेक्टर में डायरेक्शन रेशियो यही तो होता था 2 4 और, तो कह सकते हैं कि इसका जो डायरेक्शन रेशियो होगा सीधे आप कह सकते हैं 2 4 और -81, 81 था ना पूरा बुआ, 81।
Yes sir. Minus
तो एक बात आपको तय मिला कि आप बहुत कुछ सीखे यहाँ से। पहला तो कि लाइन में डायरेक्शन रेशियो पहचानना अपने आप में एक बड़ा बात है। जब तक आप नहीं पहचानेंगे, ये देखने में अलग रूप में लगता है, लेकिन इसमें बहुत बात हिडन है, छुपा हुआ है, राइट। और बोलो अब हम चलेंगे कि किसी भी वेक्टर इक्वेशन से उसको Cartesian equation में कैसे बदलें और Cartesian equation से उसको वेक्टर इक्वेशन में कैसे बदलें। तो अभी तो वेक्टर फॉर्म है, मैं चलूंगा इसे कार्टेशियन फॉर्म में बदलने। पहले हम चाहते हैं कि आप इसे कॉपी में लिख लीजिए। चलो तो आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं कि ये वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन लिखा हुआ है, वेक्टर को हम कार्टेशियन में कैसे बदलेंगे। और हमने वेक्टर में ये बात पढ़ा रखा है कि कहीं भी आर वेक्टर हो, <clears throat> क्या हो, आर वेक्टर, तो हमें समझना चाहिए कि वो है xi plus yj plus z k, right. R vector is always xi plus yj plus, यानी वो पोजीशन वेक्टर है एक ऐसे पॉइंट्स का जिसका कोऑर्डिनेट्स है x, y, z, और ओरिजिन से उसकी दूरी, यानी ओरिजिन से उस पॉइंट को मिलाने वाला जो लाइन है OP,
O origin.
ये x y z होता था ना, तो ओरिजिन से जो इस पॉइंट P को मिलाता था, इसी का जो वेक्टर फॉर्म था वो था OP, और P का कोऑर्डिनेट्स था x y z, और इसी का पोजीशन वेक्टर कहलाता है r, और r को लिखा जाता है xi plus yj plus, इसको r नहीं बोलते, ये तो लेंथ हो गया हाई, ये तो चले जाएंगे हम कॉम्प्लेक्स नंबर में, ये नॉर्मल इसी का जो पोजीशन वेक्टर है इस पॉइंट का जिसको ओरिजिन से मेजर करते हैं वो है तुम्हारा क्या, xi plus yj plus z। ठीक है भाई, अब चलो चलते हैं आगे, ध्यान से समझना। अभी जो आप वेक्टर का क्वेश्चन पूछे थे इसी तरह का इक्वलिटी यहाँ पे लगेगा, दो वेक्टर का इक्वलिटी। क्लियर? तो देखो यहाँ से चलते हैं, इसको हम कार्टेशियन फॉर्म लिखेंगे इसका। तो r vector equal to लिखा हुआ है यहाँ पे, ये सारे लिखे हुए हैं। तो अब हम बात करते हैं कि r vector क्या है, कॉपी करते हैं यहाँ पे। R vector है 3i plus 2j minus, भाई बोलेंगे मेरे साथ, minus k plus lambda times 2i cap plus 4j cap minus 81 k cap, right.
Plus lambda 2i 4j minus
और ये आर वेक्टर को मैंने बोला कि इसको हम लिखेंगे xi plus yj और प्लस z के। अब क्या करना है तुम्हें कि i वाले पार्ट को एक साथ, j वाले को एक साथ, k वाले को एक साथ कर लेना है, राइट। तो देखो, तो यहाँ पे समझिएगा बात को। तो मैं क्या कर रहा हूँ, 3i यहाँ से है और 3i, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 2 लैम्डा i, 2 lambda i। बात को समझिएगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि i common लूंगा तो यहाँ हो जाएगा 3 प्लस 2 लैम्डा और इंटू क्या हो जाएगा आई कैप। और यहाँ से देखिए कि 2j है यहाँ पे और यहाँ 4j lambda, तो अगर मैं यहाँ पे j common लूँ तो यहाँ हो जाएगा दोस्त 2 और यहाँ हो जाएगा 4 लैम्डा और बाहर में मैं कॉमन क्या ले रहा हूँ, j। उसी तरह से यहाँ से देखिएगा कि यहाँ से देखिएगा तो माइनस का k था और यहाँ पे देखिएगा माइनस का 81 k है, तो दोनों में माइनस ही कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगा भाई मेरे 1 हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा 81 लैम्डा प्लस में, चूंकि प्लस माइनस माइनस, या आप चाहते हैं प्लस में माइनस में रखना तो दोनों माइनस कर दीजिए, चलेगा, ठीक है। और यहाँ बाहर क्या कॉमन लिया, के कैप, ठीक है। और आपको मालूम है कि दोनों ओर जब दो वेक्टर्स इक्वल लिए जाते हैं तो उनके आई जे के के जो कोएफिशिएंट्स हैं, जो गुणांक हैं, वे आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर। तो by equality of matrices you can say x equal to I, I का कोएफिशिएंट यहाँ ये रहा और यहाँ आई का कोएफिशिएंट क्या है, x। तो क्या आप कह सकते हैं कि x बराबर 3 प्लस 2 लैम्डा, हाँ या ना। उसी तरह से क्या आप यहाँ से इन दोनों को कर देंगे इक्वेट, तो j का कोएफिशिएंट ये है, तो y equal to क्या लिखेंगे, 2 प्लस 4 लैम्डा बोलोगे। और उसी तरह से यहाँ से आप लिखेंगे z equal to -1 minus 81 lambda.
क्या वो सवाल से हिंट मिल रहा था ना, वेक्टर में वैसा ही कुछ आ रहा था। एक बार और आपका अभ्यास हो गया, क्लियर। तो देखो तो यहाँ से भाई मेरे मैं पूछूं कि 2 लैम्डा क्या होगा, तो आप कहिएगा गुरुदेव x minus 3, तो लैम्डा क्या होगा x minus 3 by, यहाँ से 4 लैम्डा का वैल्यू पूछा तो y minus 2, मैं पूछूं लैम्डा क्या होगा तो आप जवाब देंगे कि y minus 2 by 4। उसी तरह से यहाँ पे देखेंगे तो प्लस में 81 लैम्डा इधर चला आएगा, या 81 लैम्डा माइनस में ही रहने दीजिए, तो ये हो जाएगा z plus, याद रखिए कि z के पहले कभी माइनस नहीं, क्यों, x के पहले कभी माइनस नहीं होना चाहिए, इसलिए कि हमारा जो स्टैंडर्ड फॉर्म है लाइन का वो है x minus x1, x के पहले माइनस नहीं है। y minus y1 बटा b, x minus x1 बटा a था पहले, और आगे जाएगा तो z minus z1 बटा c, क्या z के पहले माइनस दिखता है? तो ये बात है याद रखिए, कभी भी उस फॉर्म को आप अपने तरफ से छेड़खानी नहीं करेंगे, बदलेंगे नहीं, उससे कोई भी समझौता नहीं करना। जो फॉर्म है उसी फॉर्म में लिखोगे सही आंसर आएगा, नहीं तो आप गलत हो सकते हो। Are you getting my point, क्या बोल रहे हैं? ओके, तो देखो यहां से आप कहोगे लैम्डा क्या होगा सर, तो z plus 1 बटा माइनस 81, क्लियर। अब देखो तो लैम्डा यहाँ भी है, लैम्डा यहाँ भी है, लैम्डा यहाँ भी है। अगर किसी तीन इक्वेशंस को कंपेयर कराने पे अगर लेफ्ट हैंड साइड आपस में बराबर हो जाए सारे के सारे, तो नियम कहता है कि राइट हैंड साइड को भी क्या हो जाना चाहिए। इसका मतलब we can write from this three equations x minus 3 by 2 equal to y minus 2 बटा 4 equal to z plus 1 बटा 81, राइट। और बताओ तो जरा, क्या ऐसा ही कुछ Cartesian equation रहता था? मुझे जरा बताओ तो ये गुजर कहाँ से रही है? तो आप कहोगे कि सर 3 2 1 माइनस 1 से, देखो 3 से तो x minus x1 3, y minus y1 minus यहाँ पे 2 2 2 और z minus z1, तो यहाँ माइनस 1 करोगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। और इसका देखो तो अभी मैंने कहा कि डायरेक्शन रेशियो होता है 2 4 माइनस 81, जरा ध्यान से देखो 2 4 माइनस 80, क्या दोनों बात सेम है? यानी अगर आपसे कहीं पूछ लिया जाए, और ये जब भी सवाल आएगा थोड़ा सा एक दो बात पूछेगा तो आपको 3 से 4 अंक भी दे सकता है, 2 अंक नहीं। 2 अंक में केवल इतना ही आएगा कि आप इसका वेक्टर फॉर्म लिखिए और ट्रांसफॉर्म का एक Cartesian फॉर्म भी लिखिए, साथ में पूछ ले डायरेक्शन रेशियो को साइन लिख दीजिए, तो ये सारे स्थिति को जब पूछेगा तो 4 अंक तो जरूर आपसे पूछेगा, राइट। तो आप सारा फंडा को दिमाग में रखिए। I hope आप इसे समझ गए होंगे और आप लिखेंगे इसको।
तो देखिए आपने अभी बदलना सीखा कि किसी भी वेक्टर को हम कार्टेशियन में कैसे बदलेंगे। एक छोटा सा सवाल आपसे पूछ लेते हैं, जल्दी से आपको बताना है आंसर कि कार्टेशियन से वेक्टर में कैसे बदलेंगे। तो पहले एक बात पहले नोट में लिख लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा कि किसी भी Parallel line का डायरेक्शन रेशियो वही होता है जो गिवन लाइन का होता है। समझ रहे हो बात को? यानी हम एक बात लिख लेते हैं नोट में कि DRS of a line, ठीक है, are same as those line, same as those lines which are parallel to this line, या itself कह दो, parallel to itself, या parallel to given line कह दो, राइट? समझ रहे हो ना? जैसे कहने का मतलब हुआ कि जैसे एक लाइन है, इसका DRS समझने के लिए यह है A, B, C, right? तो इसके पैरेलल लाइंस अगर हम खींचते हैं कि अगर ये लाइन L है और ये लाइन M है, तो L parallel है M का, L parallel है M का। तो मैं कहूँ कि बताइए, अब कंफ्यूजन में पड़ मत जाइएगा, कैपिटल L लिखते हैं नहीं तो कहिएगा कि सर डायरेक्शन कोसाइन है का, L M N, confuse नहीं होना है। लाइन कुछ भी L for line, या कंफ्यूजन और ना हो, इसका इस लाइन का नाम कैपिटल L1, इस नाम का इसका लाइन का कैपिटल L2, और direction cosine small L1 L2 L3 बोलते थे ना, L1 M1 N1, तो उसी तरह से। तो ये पैरेलल है, तो मैं कहूँ कि इसका DRS क्या होगा, तो आपका जवाब होगा कि सर इसका भी DRS होगा ABC, because DRS दोनों का क्या होता है सेम। ये बात नोट दिमाग में बैठा लीजिए, बार बार आपसे क्वेश्चन कभी नहीं कहेगा कि इसका DRS क्या होगा, आपको दिमाग में बात बैठा लेनी है सवाल में यूज करने के लिए। कभी भी सवाल आपको नहीं कहेगा कि Parallel line का DRS वही है जो गिवन लाइन का है, आपको ये बात मन में रखनी है एवरी टाइम। Clear sir? अब आइए थोड़ा एक छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं, देखना इधर एक क्वेश्चन लेते हैं और भी कॉन्फिडेंस आएगा। The equation of a line is in Cartesian form is, मान लो कि कार्टेशियन फॉर्म में एक लाइन का इक्वेशन है x minus 1/2 equal to y minus 2/3 equal to z minus 4/5, right? तो आपको कह रहा क्वेश्चन आगे बोलेगा कि then find The vector equation या इक्वेशन ऑफ सेम लाइन, इसी लाइन का किस में, in Cartesian form, sorry Cartesian तो था ही, कौन से फॉर्म, vector form.
Vector
मैंने एक सवाल अभी बनाया, ऐसा भी सवाल ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, आपको एक नंबर में भी पूछा जा सकता है, दो नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो आप यहाँ से क्या करोगे, सबसे पहले पता करोगे भाई सॉल्यूशन में कि ये पास कहाँ से कर रही है।
1 2 4
सुनो ना, ये पास कहाँ से कर रही है, तो आप कहिएगा सर x minus x1 बटा a, यही तो फॉर्म होता है, y minus y1 बटा b, z minus z1 बटा c, right. तो कर सकते हैं कि this line passing through is passing through लिख देना। कुछ लोग ग्रामर वाले तंग कर सकते हैं आपको, पर मैथमेटिक्स में लैंग्वेज का कोई ज़्यादा रोल नहीं है, आप इसको समझ सकते हैं, एग्जामिनर भी समझदार होता है, science doesn't takes language everywhere, ठीक है। तो देखो this line is passing through, this line is passing through the point, यहाँ पे एक शब्द और लगा सकते हैं क्लियरली, ये कोई भी नहीं, ये बात लिख सकते ना कि क्लियरली एकदम साफ सुथरा दिख रहा है कि कहाँ से पास करिए, पासिंग थ्रू the point, हाँ 1, 2, 4 and having DRS, direction ratio क्या है, तो कोई भी बता देगा कि सर 2, 3 और 5, तो डायरेक्शन रेशियो है 2, 3 और 5।
1 2 4
और अच्छे से समझना है तो मैंने कहा कि यहाँ पे आप एक साइन लगा दो, इससे 100% कोई पॉइंट नहीं होता, ये डायरेक्शन रेशियो होता, ठीक है। और आपको बताएं, सो देखना इधर बात को समझना, so direction ratio of line parallel to this line, यानी डायरेक्शन रेशियो ऑफ लाइन, ये लाइन हुआ कहां से गुजर रही है, तो आप कहोगे सर 1 2 4 से हैं, और इसका डीआरएस क्या लाए हो, इधर देखो यार, क्या तुम डीआरएस क्या लाए हो, 2 3 5, तो इसका जो पैरेलल लाइन है उसका भी डीआरएस क्या होगा,
2 3 5
बोलो, इसका भी डीआरएस हो जाएगा 2 3 5। क्लियर है? तो मैं कहूं कि DRS of the parallel line to this line is also 2 3 5, ये भी क्या होगा 2 3 5। इसलिए इक्वेशन ऑफ लाइन थोड़ा लिखना सीखे, एग्जाम में लिखिएगा तो नंबर देगा एग्जामिनर खुशी से, ठीक है। Passing through 1 2 3 4 and DRS of Line parallel to this line are क्या है, 2 3 5, ठीक है ना, is given by किसके द्वारा ही दिया जाएगा ये, इसका इक्वेशन किसके द्वारा, किसके द्वारा, तो देखो तो जरा इसका मैं कहूं कि पोजीशन वेक्टर लिख दो तो आप कहिएगा सर इसका पोजीशन वेक्टर क्या होगा, तो आप कहिएगा sir I cap plus 2j cap plus 4k cap, और इसके पैरेलल लाइन का डायरेक्शन रेशियो है तो इसको वेक्टर फॉर्म में क्या लिखेंगे, मैंने कहा 2i cap plus 3j cap plus 5k cap, हाँ या ना। तो मैंने कहा था कि कोई भी लाइन का डायरेक्शन रेशियो को हम वेक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं, अर्थात उल्टा बोलें तो ज़्यादा क्लियर होता है कि किसी भी वेक्टर से हम डायरेक्शन रेशियो लिख सकते हैं। तो किसी भी वेक्टर में देखो तो आई के पहले का 2, जे के पहले का 3, के के पहले का 5, तो क्या ये है, इसी को तो कहते थे हम बी वेक्टर, और इसको हम कह देते हैं क्या, ए वेक्टर।
A vector
बार बार अब तो कॉन्फिडेंस आ गया, तो मैं कहूंगा ये ए वेक्टर are vector बराबर क्या होता है, A vector plus lambda B vector. What is A vector right now, I plus 2j plus 4k और प्लस लैम्डा टाइम्स, बोलिएगा जरा, हाँ बी वेक्टर मतलब 2i plus 3j plus 5k, और यही सवाल का आंसर हो।
plus 4k cap 3j cap 5k cap.
क्लियर है? आर वेक्टर बराबर ये क्या बोल रहे हो, थोड़ा सा लैंग्वेज लिखना सिखाए ताकि एग्जाम में आप लिख पाए। क्लियर? एग्जाम में आप स्कोर ऐसे थोड़े ना करेंगे, अगर ये 3-4 नंबर में पूछ ले क्या एक्सप्लेन करो अच्छे से, तो एक्सप्लेन करना पड़ेगा ना, हाँ या ना। ठीक है, देखो ठीक है, एक चीज और बता दे रहे हैं छोटा सा। देखो एक होता है पैरामेट्रिक फॉर्म, ये क्या है जरा सा इसको भी समझ लेते हैं, कल इस पे और भी बात करेंगे, हालांकि ये पढ़ लीजिए, उसके बाद जो जो कंडीशन आप पढ़े हैं डायरेक्शन रेशियो डायरेक्शन कोसाइंस में, यहाँ भी काम आएगा। Parametric form, Parametric form कोई नया फॉर्म नहीं है। जो आप लैम्डा निकाल रहे थे ड्यूरिंग कन्वर्सन वेक्टर फॉर्म से कार्टेशियन फॉर्म निकालने के लिए, जो लैम्डा निकाल रहे थे वही लैम्डा है पैरामीटर एक तरह से, समझ रहे हो। तो किसी भी लाइन का Parametric equation कैसे लिखते हैं, तो सिंपल सा है, अगर कोई इक्वेशन है इस रूप का x minus x1 by a, y minus y1 by b और z minus z1 upon c, तो इसके Parametric equation को लिखते हैं। यहाँ कोई नया कांस्टेंट मान लेते हैं म्यू या k या लैम्डा इत्यादि। समझने के लिए हम चूंकि r भी यूज हो चुका है, लैम्डा शब्द भी आप समझ गए, तो कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप इसको मान सकते हैं क्या k।
के से, ठीक है। वेयर के बराबर क्या है, के को कहेंगे हम लोग पैरामीटर। ये के क्या है सर? तो मैं इन दोनों से चलूं तो x equal to x minus x1 a k होगा, हाँ या ना? उसी तरह से y minus y1 क्या होगा, bk होगा, अरे बोलो। और z minus z1 ck होगा, बोलिएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x equal to x1 plus a k, y equal to y1 plus b k, हाँ या ना, बोलिएगा। और उसी तरह से z equal to z1 plus c k। मुझे बताओ, ये जो मैंने लिखा है, मैं कहूँ कि इस लाइन पे कोई भी पॉइंट अगर मन से लेना हो इस लाइन पे, और लाइन के इक्वेशन में वेरिएबल कौन है, x, y और z। ये तो पॉइंट है, नंबर होगा कोई 5 7 8 कुछ भी। यानी आप पढ़ते थे कि लाइन के इक्वेशन को सेटिस्फाई कौन करता है, ध्यान से सुनना, लाइन के इक्वेशन को सेटिस्फाई अगर कोई करता है तो वो लाइन से गुजरता है या लाइन पे होता है, इतना तो आप जानते हैं, बचपन में पढ़ाया गया था, बताइए जल्दी। तो कह सकते हैं कि यहाँ पे जो हम कह सकते हैं कि इस लाइन पे, यही लाइन है, गुजर कहाँ से रही है, तो आप कहोगे कि सर x1 y1 z1 से, राइट। और इसका मैं कहूँ कि DRS क्या है, तो आप कहिएगा सर इसका DRS होगा A, B और C, direction ratio होगा कि नहीं होगा, बोलो। और ये गुजर कहाँ से रही है, तो P x1 y1 z1 से। लेकिन ये जो आया है x1 plus a k, y1 plus b k, z1 plus c k, ये एक ऐसा पॉइंट है जो लाइन पे हम मान सकते हैं। समझने के लिए पॉइंट कौन है, Q, या और Q का कोऑर्डिनेट्स अगर कोई पूछे तो वही होगा x1 plus a k, y1 plus b k, z1 plus c k, right, z1 plus c k। और इसी को कहेंगे कि ये जो आया है कोऑर्डिनेट्स, यही है पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स। कैसा कोऑर्डिनेट्स? Parametric coordinates, प्राचालिक निर्देशांक है, प्राचालिक निर्देशांक है सर, प्राचालिक, थोड़ा सा हिंदी देख लीजिएगा आप लोग, हालांकि मैं अपने अंदाज से सही लिखूं, प्राचालिक निर्देशांक या नियामक, ये राइट। और ये प्राचालिक नियामक क्यों कहलाया दोस्त, इसलिए कि इसमें कौन अवेलेबल है, के अवेलेबल है, और के को कहते थे पैरामीटर, और हिंदी में इसको बोलते हैं प्रचाल। तो जिसमें प्रचाल हो, जिसमें पैरामीटर हो, जिस कोऑर्डिनेट्स में पैरामीटर अवेलेबल हो, वे कोऑर्डिनेट्स पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स हैं, और वो 100% किस पे लाई करेंगे, लाइन पे। और ये जो इक्वेशन मिला है तुम्हें दोस्त, ये जो इक्वेशंस लिखे हो दोस्त, ये सब जो इक्वेशंस है ये कहलाएगा, ये जो सिस्टम है पूरे इक्वेशंस का, ये तीनों इक्वेशंस क्या कहलाएगा, तो ये इक्वेशंस कहलाएगा पैरामेट्रिक इक्वेशंस। बात समझ आई?
ये कहलाएगा Parametric Equations.
equation.
के क्या कहलाएगा?
Parameter.
Parameter, और जो कोऑर्डिनेट्स प्राप्त होगा वो होगा, तो कह सकते हैं कि Q यहाँ पे अवेलेबल होगा और इसका कोऑर्डिनेट आप अभी अभी लिखे हो, ये इसका कोऑर्डिनेट उसी तरह से होगा x1 plus a k, y1 plus b k, z1 plus c k, और ये हमेशा इस लाइन पे होगा। अर्थात ये कहेंगे दूसरे शब्दों में कि it always satisfy the line, अर्थात ये दिए गए लाइन के इक्वेशन को संतुष्ट करेंगे, यानी अर्थात इसमें रखने पर लेफ्ट और राइट साइड या हर पार्ट आपस में क्या होंगे? इक्वल। ठीक है, तो इस पे हम क्वेश्चंस करेंगे तो और भी क्लियर होगा कंसेप्ट। आशा रखते हैं क्लियर हो गया। तो बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए, ओवर।